दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RealQuickAnalysis चैनल पर। चलिए अब जल्दी से देखते हैं हम अपने आज के रोचक RealQuickAnalysis को।
सबसे पहले बड़े दिनों के बाद हमारी इस वीडियो को स्पॉन्सरशिप मिली है। स्पॉन्सर अनिल कुमार जी, आपको धन्यवाद। जैसा कि पिछले कुछ दिनों में आप सभी ने देखा है कि पहले ऐसी खबरें आई कि Iran ने भारत को चाबहार रेलवे लाइन प्रोजेक्ट से बाहर निकाल दिया है, जिसके जवाब में हमारे यहाँ विद्वानों के बीच मानो इस निष्कर्ष तक पहुंचने की होड़ लग गई कि Iran को लेकर मोदी जी की विदेश नीति पूरी तरह से असफल सिद्ध हो चुकी है। Iran के इस निर्णय के रिस्पांस में हमने अपने इस वीडियो में चर्चा भी की थी कि यदि बंद पड़े प्रोजेक्ट से भी Iran ने भारत को अलग कर दिया तो इसके बारे में ज़्यादा रोना धोना मचाने की ज़रूरत नहीं है और Iran पर गुस्सा निकालने से ज़्यादा अच्छा होगा कि हम अपनी हर समस्या की जड़ में बैठे हुए चालू चीन से निपटने पर फोकस करें। इसी बीच बाद में आधिकारिक रूप से न केवल भारत की तरफ से बल्कि Iran की साइड से भी क्लियर हो गया कि भारत अभी भी इस रेलवे लाइन प्रोजेक्ट का हिस्सा है और Iran में भारत के राजदूत को इस प्रोजेक्ट की रिव्यू मीटिंग में कुछ ही दिनों पहले इनवाइट किया गया था, जबकि यह रेलवे लाइन प्रोजेक्ट अभी भी फंसा हुआ है। कुछ एक्सपर्ट्स लोगों का सुझाव था कि चीन Iran के साथ मिलकर इस प्रोजेक्ट को पूरा कर सकता है, लेकिन चाबहार पोर्ट के लिए क्रेन्स भी तो अभी चाइनीज कंपनियों को सप्लाई करनी थी, उनका क्या हुआ? तीन साल पूरे होने को हैं, पेमेंट के अभाव में चाइनीज कंपनी अभी तक यह ऑर्डर पूरा नहीं कर पाई है। अब आप स्वयं देख लीजिए, जबकि अमेरिका ने चाबहार प्रोजेक्ट पर भारत के काम को विशेष ढिलाई दी हुई है, तब ये हालत है। इसलिए चीन को बहुत बहुत बधाई यदि वह Iran के साथ इस रेलवे लाइन प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना चाहता है। गरीब देशों को शेख चिल्ली के सपने दिखाने वाले चालाक चीन ने जिस तरह चार से आठ ट्रिलियन डॉलर के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, साठ बिलियन डॉलर के चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर की घोषणा कर दी, उसी तरह यह चार सौ बिलियन डॉलर की Iran के साथ डील को अनाउंस करने में किसी का क्या जाता है। एनीवे, चीन और Iran के बीच दोस्ती के इस दिखावे को दरकिनार करते हुए आप सभी जानते हैं कि Iran में चाइनीज वायरस कितना विकराल रूप ले चुका है। चार दिन पहले ही Iran के राष्ट्रपति ने एस्टिमेट प्रस्तुत किया था कि Iran में ढाई करोड़ कोरोना वायरस के केस हैं। यह अनुमान एक तरफ सरल शब्दों में मिडिल ईस्ट में वुहान वायरस का सबसे विकराल संक्रमण Iran में ही देखा जा रहा है। यह तो हो गई बात जमीनी सच्चाई की, लेकिन आपको यह भी तो पता है कि यह वही Iran है जहां डेथ टू अमेरिका के नारे लगाए जाते हैं।
समय की शक्ति देखिए, Iran का ऊंट अब अमेरिकन पहाड़ के नीचे आ गया है। Iran को कोरोना वायरस से लड़ने के लिए अमेरिकन रेमडेसिविर मेडिसिन चाहिए, लेकिन अमेरिका में बनने वाली रेमडेसिविर न केवल बहुत महंगी है, बल्कि उसकी अगले तीन महीनों तक की पूरी सप्लाई को अमेरिका ने अपने लिए बुक कर लिया है। इसलिए घूम फिर कर Iran को याद आई अपने पुराने दोस्त भारत की, और Iran की एक pharma company Indian pharma company के साथ मिलकर रेमडेसिविर का उत्पादन करने जा रही है, ताकि Iran में इस दवाई की सप्लाई अगले सप्ताह से चालू हो जाए। Iran के अधिकारियों का कहना है कि भारत और Iran की कंपनियों के सहयोग से बनी रेमडेसिविर अमेरिकन रेमडेसिविर से कोई कम नहीं होगी और वह सस्ती भी पड़ेगी। अब आप स्वयं देख लीजिए, पिछले कुछ समय से माइक मुंह के सामने आते ही Iran के लीडर्स भारत को कोसने का कोई मौका नहीं छोड़ते थे। भारत ने चाबहार पोर्ट में ये नहीं किया, रेलवे लाइन में भय नहीं किया, तेल नहीं खरीदा जैसी बातों को लेकर भारत को खुलेआम गालियां दी जाती थी। लेकिन जब मौका पड़ा तो काम भी भारत आ रहा है। यह बात और है कि जब Iran भारत को भला बुरा कहता है तो उन खबरों को इंडियन मीडिया में मिर्च मसाले के साथ खूब परसो जाता है। लेकिन आज जब जरूरत के समय इंडियन फार्मा इंडस्ट्री Iran की हेल्प कर रही है तो ऐसी खबरें ईरानियन अखबारों के पन्नों में ही दम तोड़ देती हैं। वैसे Iran को भारत हेल्प कर रहा है, इस बात का हमें कोई गुमान नहीं है। मुसीबत में दुनिया की मदद करना हमारी संस्कृति है। अरे भारत तो ऐसा देश है जो पाकिस्तान तक को दवाइयां सप्लाई करता है, जबकि पाकिस्तान 24/7 भारत की मौत की दुआएं मांगता रहता है। कोई बात नहीं, पीठ पर छुरा घोंपना उनकी तहजीब है और मानवता की मदद करना हमारी संस्कृति है। जब वह अपनी तहजीब को नहीं छोड़ रहे हैं तो हम क्यों अपनी संस्कृति को भूल जाएं? लेकिन इम्पोर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान हो या Iran हो, जब भारत इन देशों की इतनी मदद कर रहा है तो इन रियल खबरों को बड़े लेवल पर कवर किया जाना चाहिए। आखिर ऐसा क्यों है कि दुनिया को दवाओं की सप्लाई करने वाले भारत को पाकिस्तान जैसे दो कौड़ी के देश विश्व शांति के लिए खतरा बता देते हैं और उनसे कोई काउंटर क्वेश्चन भी नहीं पूछता है।
सो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा, ये था हमारा आज का एनालिसिस। I hope आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, साथ ही अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ आगे शेयर भी कीजिए। ऐसे ही और नए interesting videos देखने के लिए, एनालिसिस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। लास्ट में इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।